21 सदी की तेजी से बदलती हुई दुनिया में ये आयोजन करोडों लोगों का भाई भाग के बदलने की ख्षंता रखता है एक समय था जब हम फ्यूचर की बात करते थे तो उसका आर्थ अगला दसक या बिस्तिस साल बात का समय या फिर अगली शर्ट आप भी होता था लेकिन आज हर दिन टेक्नोलोजी में तेजी से होते परिवर्तन के कारण हम कहते हैं अब एक कुछ मिनिट पहले मैंने यहाँ एक्जिविशन में लगे कुछ स्टॉल्स देखें इस एक्जिविशन में मैंने उसी फ्यूचर की जलब देखी चाहे टेलीकॉम हो टेक्नोलोजी हो या फिर कनेक्टिविटी चाहे सिख्ची हो ए आई हो साइबर सिकुरिटी हो सेमिकंडक्टर्स हो ड्रोन या स्पेस सेक्टर हो डीप सी हो ग्रीन टेक हो या फिर दूसरे सेक्टर्स आने वाला समय बिल्कुल ही अलग होने जा रहा है और यह हम सभी के लिए खुशी की बात है कि हमारी युवा पिडी देश के भविश्य का नित्वत्व कर रही है हमारी टेक रिवलुशन को लीड कर रही है फ्रेंट्स अपनी आद होगा पिछले बर्स हम यहां फाइवजी रोलाउट के लिए इखटा हुए थे उस आयतिहासिक कारकम के बात पूरी दुनिया भारत को हैरत भरी नजरों से देख रही थी आखिर भारत में दुनिया का सबसे फाइवजी फास फाइवजी रोलाउट हुआ था लेकिन हम उस सभरता के बाद भी रुके नहीं हमने फाइवजी को भारत के हर नागरित तक पहुचाने का काम शुरूँ किया यानि हम रोलाउट स्टेट से रीचाउट स्टेट तक पहुचे साथियों फाइवजी लौज के एक साल के भी तरही भारत में करीब चार लाख फाइवजी बेज स्टेशन्स बनने हैं इनसे देश के 97 परसंट शहरों और 80 परसंट से जाज़ पॉपलेशन को कवर किया जा रहा है भारत में पिछले एक वर्ष में मेडियन मोबाइल ब्रोडबेंड उसके स्पीड करीब करीब तीन गुना बढ़ देगी है मोबाइल ब्रोडबेंड स्पीड के मामले में भारत एक समय था हंडर्ड एंड एइटीन से हम वहाँ पर अचके पड़े से आज 43 पुजिशन पर पहुँच गए है हम ना सिर्फ भारत में तेजी से फाल जी का विस्तार कर रहे है बलकि सिर्फ जी के छेतर में भी लीडर बनने की दिशा में बढ़ रहे है हमारी यां टू जी के समय क्या हुआ था साथ नहीं पीडियो को पता नहीं होगा लेकिन मैं इसका वणन नहीं करूंगा वणना साथ मिडिया वाले उसी बात को पकड़ेंगा और किसी चीज़ को बताई में नहीं लेकिन ये जरूर कहूंगा कि हमारे कालफंड में फोर जी का विस्तार हुआ लेकिन एक दाग भी नहीं लगा है मुझे विश्वाथ है कब 6G में भारत दुनिया को लीड करेगा और साथियों इंटरनेट कनेक्टिविटी और स्पीड में सुधा सिर्फ रैंकिंग और नंबर सही नहीं होते इंटरनेट कनेक्टिविटी और स्पीड में सुधा इज अब लिविन को भी बढ़ा देते हैं जब इंटरनेट स्पीड बढ़ती है तो स्टूडेंट को अपने टीचर से ऑनलाइन कनेक्ट होने में और आसानी हो जाती है जब इंटरनेट स्पीड बढ़ती है तो अपने डॉक्टर से टेली मेडिसिन के लिए कनेक्ट करते वक्त मरीज को सीमलेस एक्परियंस होता है जब इंटरनेट स्पीड बढ़ती है तो टूरीज को किसी लोकेशन तलाजने के लिए मैप का इस्तमाल करने की परिशान नहीं आती है जब इंटरनेट स्पीड बढ़ती है तो किसाम और आसानी से खेती की नई टेक्निक को सीख पाता है समझ पाता है कनेक्टिविटी की स्पीड और अवेलिबिलिटी सोशल और एकॉनमे दोनों ही रुप से बड़ा परिवर्तन करते हैं साथ को हम हर छेत्र में पावर अब डेमोक्रिटरिजाइशन पर विश्वास करते हैं भारत में विकास का लाब हर वर्ग हर छेत्र तक पहुँचे भारत में समसाधनों का सभी को लाब मिले सभी को सन्मान जिनक जीवन मिले और सभी तक टेक्नोलोजी का फाइदा पहुँचे इस दिशाने हम तेजी से काम कर रहे हैं और मेरे लिए यही सबसे बड़ा सामाजिक ज्याय है नागरिकों के लिए एक्सेस टू कैपिटल एक्सेस टू रिसोर्सिस एंड एक्सेस टू टेक्नोलोजी हमारी सरकार की प्राप्पिता है चाहे वो मुत्रा योजना के तहर्ट कोलेटरल फी लोंज की बात हो या स्वच्य भारत के टूइलेट्स की या जैन ट्रिनिटी से होने वाले डारेट प्राप्पित ट्रास्पर की इन सभी में एक बात कॉमन है ये देश के सामान नागरिक को वो अधिकार दिला रहे हैं जो उसे पहले मिलने मुश्किल थे और निश्चित तोर पर इसमें टेलिकॉम टेक्लोलोजी ने बड़ी भूमी का दिवाई है भारत नेट प्रोजेक्ट ने अब तक करीब दो लाग ग्राम पंचायतों को ब्राड बैंड कनेक्टिविटी से जोड़ा है हमारी अटल टिंकरिंग लेप्स के पीशे भी यही थौट है दस अजान लेप्स के जरिये हम करीब 75 लाग बच्चों को कटिंग एज टेक्लोलोजी से जोड़ पाए है मुझे भी स्वाथ है कि एकडेमिक इंस्टिटूशनस में 105 जी यूज केस लेप्स शुरू होने के आज के अभ्यान से भी ऐसा ही एक व्याप बढ़ने वाला है नई पीड़ी को जोड़ने का एक बहुत बड़ा इंडिशेटिव है यह है किसी भी खेत्र से हमारी उवा जितना अधिक जोड़ेंगे उस छेत्र के विकास के संभावना और उस व्यक्ति के विकास के संभावना उतनी ही अधिक होगी यह लेप्स भारत के युवाओं को बड़े सपने देखने और उन्हें हासिन्द करने का विश्वाद जगाती है और मुझे पोरा भरोसा है कि हमारी हुआ अपनी एनर्जी अपने एंथुजियसम और अपनी स्पिरिट अब एंटरप्राइज से मैं पक्का मानता हूँ आपको सर्प्राइज कर सकते हैं कई बड़ो किसी पर्टिकुलर टेकनोलोजी से ऐसे ऐसे काम करेंगे जिन के बारे में उस टेकनोलोजी को बनाने वालों ने भी नहीं सूचा हुगा इसलिए मैं अभी कुछ दिन बाले एक वीडियो देख रहा था हमारे देश के लोगों के सोच कैसी है और ड्रोन का ये भी उप्योग हो सकता है हनमान जी को इस रामाइन के जो मैंचन हो रहा था न तो हनमान जी को जड़ी उट्टी लेने ले जाना था तो उन्हों ड्रोन पर अद्वाद्जी को बेजा इसलिए ये अभ्यान हमारे नवजवानों में इनोवेशन कल्टर को बढ़ावा देने की दिशा में एक स्वागत योग के कदम है फ्रेंट्स बीते कुछ वर्षों में भारत की सबसे महत्वपूर्ण सकसे स्टोरी में हमारा स्टार्ट अप इको सिस्टिम भी एक बहुत महत्वपूर्थ ठान ले चुका है जो यहां स्टार्ट अप वाले क्या कर रहे हैं बहुत कम समय में हम ने यूरीकॉंस की सेंचुरिल लगाई है और हम दुनिया के टॉप थ्री स्टार्ट अप इको सिस्टिम में से एक बने हैं कि दोजार चौदा में हमारे पास कि मैं दोजार चौदा क्यों कह रहा हूं पता है ना तारीब नहीं एक बदलाव है कि दोजार चौदा के पहले भारत के पास कुछ अंडेट स्टार्ट अप थे अप कुछ हंड्रेंट्स लेकिन अब ये संख्या एक लाख के आज़ पास पहुच गई है ये भी पहत अच्छा है कि स्टार्ट अप को मेंटर और एंकरेज करने के लिए इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस ने एस्पायर प्रोग्रेम की शुरुवात के है मुझे मिश्वात है कि आपका एक अदम भारत के युवाओं के बहुत मदद करेगा लेकिन साथियों इस पड़ाव पर हमें ये भी याद रखना होगा कि हम कितना दूर आये हैं और इतना दूर की परिस्टियों के बाद रहे हैं आप दस बारा साल पहले के मोबाइल फोन को याद करिए तब आउटडेटेड फोन की स्क्रीन गड़ी गड़ी हैंग हो जाती थी ऐसा ही होता था ना जर बताईए ना चाहे आप स्क्रीन को कितना भी स्वाइप करने चाहे जितने भी बटन दबा ले असर कुछ होता ही नहीं था बराबार है ना और ऐसी ही स्थित्यू समय सरकार की मिथी उस समय भारत की अर्थववस्ता का या कहें या तब की सरकार ही हैंग हो गए वाले मूड में थी और हागत तो इतना मिगर चुका था रिस्टार्ट करने से कोई फाइदा नहीं था बैटरी चार्ज करने से भी फाइदा नहीं था बैटरी बदनने से भी फाइदा नहीं था 2014 में लोगों ने ऐसे आउटडेटेड फॉन को छोड़ दिया और अब हमें हमें सेवा करने का उसर दिया इस मदलाव से क्या हुआ वो भी साब दिखता है उस समय हम मोबाईल फॉन्स के इंपोर्टर थे आज हम मोबाईल फॉन के एक्सपोर्टर है तब मोबाईल मैनिफेक्टरिंग में हमारी प्रेजंस ना के बरावर थी लेकिन आज हम दुनिया के दूसरे सबसे बड़े मोबाईल मैनिफेक्टरर है तब इलेक्टरॉनिक मैनिफेक्टरिंग के लिए कोई क्लियर वीजन नहीं था आज हम इलेक्टरॉनिक मैनिफेक्टरिंग में करीब दो लाग करोड रुपय का एक्सपोर्ट कर रहे हैं आपने देखा है कि गूगल ने भी हाली में ये गोशना किया है कि वो अपने पिक्सल फॉन्स भारत में बनाएगा सेमसंग के फोल्ड फायू और एपल के आईफॉन फिप्टिं पहले ही भारत में बनना शुरू हो गया है आज हम सब को इस पर घर्व है कि पूरी दुनिया मेड इन इंडिया फोन्स का इस्तिमाल कर रही है साथियों आज जरुरत है कि हम मोबाइल और इलेक्ट्रोनिक मैनुफेक्ट्रिनि में अपनी सभलता को और आगे बढ़ाएं टेट इकोसिस्टिम में हार्डवेर और सौप्वेर दोनों की सभलता के लिए जरूरी है कि हम भारत में स्ट्रॉंग सेमिकंडक्टर मैनुफेक्ट्रिन सेक्टर का निर्मान करें सेमिकंडक्टर के डेवलप्मेंट के लिए सरकार ने पहले ही करी 80,000 करोड रुपीज की PLI स्किम चलाई है आज विश्वभर की सेमिकंडक्टर कंपणिया भारतिये कंपणियों के साथ मिलकर सेमिकंडक्टर एसेम्बली और टेस्टिंग फसिलिटिज में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है भारत का सेमिकंडक्टर मिशन सिर्व अपनी डोमेस्टिक निमानी नहीं दुनिया की ज़रुरत पूरी करने के विजन पर आगे बढ़ रहा है साथियों विकास इन देश से विश्चित देश होने के सफर को अगर कोई और तेश करता है तो वो है टेक्नलोजी हम देश के विकास के लिए जितना जाबा टेक्नलोजी का इस्तमार करेंगे उतना ही विक्सित होने की दिशा में आगे बढ़ेंगे डिजिटल टेक्नलोजी में हम ऐसा होता हुआ देख रहे हैं जहां भारत किसी भी विक्सित देश से पीछे नहीं है ऐसे ही हर सेक्टर में बडलाव लाने के लिए हम उसे टेक्नलोजी से जोड रहे हैं हम सेक्टर्स के हिसाब से अलग-अलग प्लेट्फॉर्स बना रहे हैं लॉजिस्टिक्स के लिए पी-म गतिशक्ति नेश्टर मास्टर प्लान हेटकर के लिए नेशनल हेल्ट मीशन अग्रिकल्चर सेक्टर के लिए अग्रिस्ट्रेक्ट इंडिजिनियस डिजाइन एंड टेक्नोलोजी डेवलप्मेंट को भी लगातार प्रमोट कर रहे हैं मुझे जानकर भी खुशी हुई इंटरनेशनल टेलिकॉम यूनियन और इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस साथ मिलका इनोवेशन एंड एंटर्प्रनर्शिप फॉर SDGs विशे पार एक इवेंट कर रहे हैं साथियों इनसाने प्रयासों के बीश एक बहुती इंपोर्टन एस्पेक्ट है जिसकी तरफ मैं आपका ध्यान ले जाना चाहता हूँ यह एस्पेक्ट है साइबर सिकुरिटी और सिकुरिटी आप नेट्वरक इंफ्रासकेटर का आप सभी यह जानते हैं कि साइबर सिकुरिटी कॉंपलेक्शिटी का उस क्या है और उसके क्या दुर्ष प्रणाम हो सकते हैं G20 समिट में भी इसी भारत मंड़पम है साइबर सिक्यूरिटी के ग्लोबल थ्रेट पर गंबीर चर्चा हुई साइबर सिक्यूरिटी के लिए पूरी मैनिफेक्टरिंग वेल्यू चेन में आप मंदिर भरता बहुत जरूरी है चाहे हाड़वेर हो, सौप्वेर हो, या कनेक्टिविटी जब हमारी वेल्यू चेन का सब कुछ हमारे नेशलर डॉमेन में होगा तो हमें इसे सिक्यूर रखने में भी आसानी होगी इसलिए आज इस मोबाइल कॉंगरेस में ये चर्चा भी आवश्चक है कि हम ट्रबल मेकर से दुनिया की डेमोक्रेटिक सोटाजी को कैसे सुरख्षित बनाएं साथियों, लंबे वक तक भारत ने टेक्नलोजी की कई बसिज मिस कर दी है इसके बाद वो समय भी आया जब हमने आल्डेडी डेवलप टेक्नलोजी में अपना टैलेंच दिखाया हमें हमारी आईटी सर्विस इंडुस्ट्री के उसने भी उसको भी बढ़ाने के लिए पार्टेव यो प्रहास हुआ है लेकिन अब 21 सदी का एक आखान भारत की थौट लिडर्शिप का समय है और मैं यहां बैटे हुए सब को और यह जो अंडे लेप्स वर तुद घंडन में बैटे हुए नवजवानों को कह रहा हूँ और विश्वास कीजिए दोस्तों जब मैं कोई बात कहता हूँ तो गारंटी से कम नहीं होती है अब इसलिए मैं थौट लीडर्श वाली बात कर रहा हूँ थौट लीडर्श एक नए डाइमेंशन मना सकते हैं जिसे बात मैं दुनिया फॉलो करेंगे हम कुछ डॉमेंश में थौट लीडर्श बने भी है जैसे यूपी आई हमारी थौट लीडर्शिप का परणाम है जो आज डिजिटल पेमेंट सिस्टिम में पूरी दुनिया का नेत्रुत्व कर रहा है इवन कोविन के समय है हमने कोविन का जो इनिसेटिव लिया था आज भी विशूस की चर्था करता है यह ऐसा वक्त है कि हमें टेक्नोलोजी के एक्सेलेंट एड़ोप्टर और इंप्लिमेंटर्शन के साथ साथ टेक्नोलोजी का थौट लीडर भी बढ़ना ही होगा भारत के पास यंग देमोग्राफिकी ताकत है वाइबरन डेमोक्रेसी की ताकत है मैं इंडिया मुबाइल कॉंग्रेस के लोगों खास कर इसके युवा सदस्यों को आवंत्रित करता हूँ वही देशा में आएं आगे बढ़ें मैं आपके साथ हूँ आज एक ऐसे समय में जब हम पिक्सित भारत बढ़ने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं थौट लीडर्स के रुप में आगे बढ़ने का ये टांजिशन पुरे सेक्टर में क्रांती कारी परिवर्टन ला सकता है और मैं जब विश्वास है और ये मेरा विश्वास आप लोगों की छंता के कारण है मेरा विश्वास आपके सामर्थ पर है आपकी छंता पर है आपके समर्पण पर है और इसलिए मैं कहता हूँ कि ये हम कर सकते हैं जरूर कर सकते हैं फिर एक बार आपको बहुत बहुत शुपाना है और मैं देश के दिल्ली के अगल बजल के इलाके के नहुजवानों से आगर करूंगा कि वो भारत बंड़कम में आएं और ये जो एक्जिबिशन नगा है जिसकी टेक्नोलोजी में रूची है टेक्नोलोजी भविश में जीवन में कैसे नहीने खेत्रों को छुने वाली है उसको समझने के लिए ये बहुत बड़ा उसर है मैं सबसे आगर करूंगा मैं सबकार के सबी विभागों से भी आगर करूंगा कि उनकी जो टेक्नोलोजी की टीम हो वो भी हागर निए चीज़ों को देखे फिर एक बार आप सब को बहुत बहुत सुपकामना है धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद माननी प्रधात मंत्री जी सभी को भी चाँज करने का भी नाइट करने का इंस्पायर करने का कि भारत विष्व का थॉट लीडर बने और यहाँ पर युवाशक्ती पर आपका विश्वास आपकी अंद्रदिष्टी आपका मार्ग्रशन निसंदे